हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज के इस वीडियो में हम संचयन भाग दो का पहला कहानी harihar kaka, जिसके लेखक हैं मिथिलेश्वर, उनके द्वारा लिखित ये कहानी है। कहानी के मुख्य पात्र harihar kaka ही हैं। तो हमने इस कहानी को पांच भागों में पढ़ा है। आप इस कहानी को हमारे चैनल पर देख सकते हैं। इन सभी भागों को आप देखें ताकि कहानी आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो आज हम इस कहानी का लघु उत्तरीय प्रश्न देखेंगे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी कराया गया है बच्चों, आप उसे भी देखें। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, harihar kaka की किस स्थिति ने लेखक को चिंतित कर दिया? तो बच्चों, हम सभी ने कहानी में पढ़ा है कि harihar kaka और लेखक के बीच जो संबंध है वह संबंध एक मित्र का एक मित्र से होता है, एक पिता का एक पुत्र से होता है। तो उस तरह का संबंध लेखक और harihar kaka के बीच है। और जब harihar kaka बीमार होते हैं और लेखक उनसे मिलने जाते हैं, तब harihar kaka से लेखक उनका हालचाल पूछते हैं और वह उन्हें कुछ भी नहीं बताते। तो इन सब बातों को लेकर तो इन सब बातों को लेकर के लेखक काफ़ी चिंतित हैं। चलिए अब इसका उत्तर देखते हैं। यहाँ देखिए बच्चों, इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखें। इस बार जब लेखक harihar kaka से मिलने गया और उनकी तबीयत के बारे में पूछा तो उन्होंने सिर उठाकर एक बार लेखक की ओर देखा और सिर झुका लिया। उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, सिर्फ सिर उठाकर के लेखक को देखा और फिर चुपचाप लेट गए। इसके बाद उन्होंने दोबारा सिर नहीं उठाया। उनकी यंत्रणा और मनोदशा के बारे में आंखों ने बहुत कुछ कह दिया, पर काका कुछ बोल न सके। उनकी इस दशा ने लेखक को चिंतित कर दिया। तो बच्चों, काका पे जो भी बीता वो सभी लेखक को कैसे पता चल गया? उनकी आंखों को देख करके। कभी-कभी होता है बच्चों कि ज़रूरी नहीं है कि लोग हमें कहें तभी हमें पता चलता है। कभी-कभी लोगों की आंखों से भी या उनके हाव-भाव से भी बहुत सारी बातें पता चल जाता है। तो यहाँ यही कहा गया है कि लेखक उनकी आंखों को देख करके उनके हो उनके ऊपर हो रहे यंत्रणा, यानी परिवार के लोग जो उनके साथ कर रहे थे बुरा व्यवहार, ये सभी उनको पता चल रहा था। दूसरा प्रश्न हमारा है, लेखक ने कैसे जाना कि harihar kaka उसे बचपन में बहुत प्यार करते थे? तो बच्चों, कैसे पता चला लेखक को? लेखक की माँ ने उन्हें बताया कि harihar kaka बचपन में उन्हें बहुत प्यार करते थे। वैसे तो गांव में बहुत सारे बच्चे थे, लेकिन harihar kaka सिर्फ लेखक को ही बहुत प्यार करते थे। उनसे उनका रिश्ता कैसा था? एक मित्र की तरह। वो दोनों एक दूसरे से सारी बातें शेयर करते थे, जैसे हम करते हैं अपने दोस्तों के साथ, वैसे ही वह भी करते थे। अब देखिए इसका उत्तर।
लेखक को उसकी माँ बताया करती थी कि harihar kaka बचपन में उसे बहुत प्यार करते थे। वे उसे कंधे पर बिठाकर घुमाया करते थे। एक पिता अपने बेटे को जितना प्यार करता है, harihar kaka उससे ज़्यादा प्यार लेखक को करते थे। वे जितना खुलकर लेखक से बातें करते थे, उतना किसी अन्य से नहीं। harihar kaka ने ऐसी दोस्ती किसी अन्य के साथ नहीं की। इस तरह उनसे जाना कि काका उन्हें बचपन में बहुत प्यार करते थे। तीसरा प्रश्न हमारा है बच्चों, यंत्रणाओं के बीच जी रहे harihar kaka की तुलना लेखक ने किससे की और क्यों की? तो बच्चों, harihar kaka के परिवार वाले अब उनका ख्याल नहीं रखते थे। यंत्रणा शब्द का अर्थ होता है बच्चों पीड़ा देना, दुख पहुंचाना, और लेखक यही सब देख करके उनकी इस स्थिति का वर्णन एक मझधार में फंसी नाव से करते हैं। वह कहते हैं कि एक नाव है जो मझधार में फंसा हुआ है और वह डूबने के कगार पर है। लोग उसमें चिल्ला रहे हैं, लेकिन दूर दूर तक उनकी आवाज़ जो है वह कोई सुनने वाला नहीं। अंत में उसका रिजल्ट क्या होगा बच्चों? नाव डूब जाएगी। तो यहाँ लेखक भी harihar kaka की तुलना नाव से ही करते हैं कि उनकी आवाज़ यानी ना तो वो किसी से कुछ कह ही सकते हैं और ना ही वह चुप ही रह सकते हैं। अब देखिए इसका उत्तर हम इस प्रकार लिखेंगे। यंत्रणाओं के बीच जी रहे harihar kaka की तुलना लेखक ने मझधार में फंसी उस नाव से की। मझधार कहने का अर्थ है बच्चों बीच में, नदी के या सागर के बीच में, जिस पर बैठे सवार चिल्लाकर भी अपनी जान की रक्षा नहीं कर सकते हैं। इसका कारण यह है कि उनकी चिल्लाहट दूर दूर तक फैले सागर की उठती गिरती लहरों में खोकर रह जाती है। इस तरह उसकी मदद के लिए कोई नहीं आ पाता और वह जहाज़ डूबकर ही रह जाता है। तो ऐसी ही स्थिति किनकी है? harihar kaka की, जो चाहकर भी अपनी मनोदशा को किसी के सामने व्यक्त नहीं कर सकते और यही एक वजह है जो उनको जीने नहीं दे रहा है। चौथा प्रश्न हमारा है बच्चों, लेखक के गांव का संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो बच्चों हमने क्या पढ़ा था इसके बारे में? गांव आरा कस्बे से 40 किलोमीटर दूर है, जिसकी आबादी ढाई तीन हजार से अधिक ही होगी। और गांव में तीन प्रमुख स्थान हैं। एक पश्चिम किनारे पर बड़ा सा तालाब, दूसरा गांव के मध्य में एक स्थित बरगद का वृक्ष है और तीसरा गांव के पूरब में स्थित ठाकुर जी का विशाल मंदिर है। इसे लोग ठाकुरबाड़ी कहते हैं। आगे चलकर यही ठाकुरबाड़ी गांव की पहचान बन गई। ठीक है बच्चों, तो ये है गांव की विशेषता। बच्चों प्रश्न अभ्यास को करने से पहले आप कहानी को अवश्य सुने। कहानी को एक बार आप सुन लेंगे तो प्रश्न अभ्यास आसानी से हो जाएगा।
चलिए आगे का प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न हमारा है, ठाकुरबाड़ी की प्रबंध समिति और इसके कार्यों का वर्णन कीजिए। तो देखिए बच्चों, ठाकुरबाड़ी के नाम पर अच्छी खासी जमीन और अत्यंत विशाल मंदिर है। यहाँ धार्मिक लोगों की एक समिति है जो ठाकुरबाड़ी की देखरेख करती है। इसके संचालक हेतु प्रत्येक तीन साल पर एक पुजारी की नियुक्ति करते हैं। ठाकुरबाड़ी का मुख्य कार्य है गांव के लोगों में ठाकुरबाड़ी के प्रति भक्ति भावना उत्पन्न करते हुए धर्म विमुख लोगों को रास्ते पर लाना। धर्म विमुख लोगों को क्यों कहा यहाँ पर लेखक ने? तो बच्चों, धर्म विमुख यानी जो लोग नास्तिक प्रवृत्ति के होते हैं उन्हें आस्तिक बनाना, यानी ईश्वर के प्रति उनके मन में भक्ति भावना जगाना। बच्चों, प्रश्न अभ्यास करने से पहले आप harihar kaka कहानी के सभी पार्ट्स को अच्छे से देखें ताकि ये कहानी आपको अच्छे से समझ आ जाए। और जब आप ये कहानी अच्छे से समझ जाएंगे तो जितने भी प्रश्न हैं वो उसके उत्तर आपको स्वतः ही याद हो जाएंगे। और साथ ही जो भी आपको प्रश्न उत्तर बताया जाता है उसे आप नोटबुक में नोट करें। छठा प्रश्न हमारा है, गांव वालों का ठाकुरबाड़ी के प्रति अत्यंत घनिष्ठ संबंध है, स्पष्ट कीजिए। तो बच्चों, गांव वालों का ठाकुरबाड़ी के प्रति सचमुच घनिष्ठ संबंध था। गांव में कुछ भी अच्छा होता तो लोग यही मानते थे कि यह सब ठाकुर जी की कृपा से हुआ है। इसका उत्तर हम इस प्रकार लिखेंगे। ठाकुरबाड़ी के साथ अधिकांश लोगों का संबंध मन और तन दोनों स्तर पर बहुत ही घनिष्ठ है। कृषि कार्य से अपना बचा हुआ समय वे ठाकुरबाड़ी में बिताते हैं। ठाकुरबाड़ी में साधु संतों का प्रवचन सुन और ठाकुर जी का दर्शन कर वे अपना यह जीवन सार्थक मानते थे। उन्हें यह महसूस होता कि ठाकुरबाड़ी में प्रवेश करते ही वे पवित्र हो जाते हैं, उनके पिछले सारे पाप अपने आप खत्म हो जाते हैं। जैसे बच्चों, हम लोग मंदिर मस्जिद जाते हैं पूजा पाठ करने के लिए और वहाँ पर जाकर के हमें कैसा महसूस होता है? बहुत ही अच्छा। प्रश्न संख्या सात देखिए, लेखक ठाकुरबाड़ी से घनिष्ठ संबंध क्यों ना बना सके? बच्चों, लेखक इसलिए ना बना सके क्योंकि ठाकुरबाड़ी में जो भी पुजारी और महंत थे वह सभी क्या थे? लालची और स्वार्थी। वह सिर्फ अपने स्वार्थ की वजह से ठाकुरबाड़ी में रह रहे थे क्योंकि उन्हें मुफ्त का खाना मिलता था। सारा दिन बैठे-बैठे वह अपना टाइम पास करते थे। अब इसका उत्तर हम इस प्रकार लिखेंगे। लेखक मन बहलाने के लिए कभी-कभी ठाकुरबाड़ी में जाता था, लेकिन वहाँ के साधु संत उसे फूटी आंखों नहीं सुहाता। फूटी आंखों कहने का अर्थ है बच्चों, वह उन्हें देखना तक पसंद नहीं करते थे।
काम धाम करने में कोई रुचि नहीं लेते। ठाकुर जी को भोग लगाने के नाम पर दोनों जून हलवा पूरी खाते और आराम से पड़े रहते। उन्हें अगर कुछ आता तो सिर्फ बात बनाना आता था। ठाकुरबाड़ी के साधु संतों की अकर्मण्यता और उनकी बातूनी आदतों के कारण लेखक ठाकुरबाड़ी से अपना घनिष्ठ संबंध नहीं बना सके। आठवां प्रश्न हमारा है, हरिहर काका के परिवार का संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो बच्चों, ये तो हमने पार्ट फर्स्ट में ही पढ़ा था। हरिहर काका के चार भाई थे और हरिहर काका दूसरे नंबर पे थे। उनकी दो शादियां हुई थीं, दो पत्नी थी उनकी, लेकिन उनके एक भी संतान नहीं थे और उनकी दोनों पत्नियां स्वर्ग सिधार गई थीं। चलिए अब इसका उत्तर देखते हैं। हरिहर काका का भरा पूरा परिवार है। उनके चार भाई हैं, सबकी शादी हो चुकी है। हरिहर काका के अलावा सबके बाल बच्चे हैं। बड़े और छोटे भाई के लड़के काफ़ी सियाने हो गए हैं। दो की शादियां हो गईं, उनमें से एक पढ़ लिख कर शहर की दफ्तर में क्लर्की कर रहा है, लेकिन हरिहर काका की अपनी देह से कोई औलाद नहीं। औलाद के लिए उन्होंने दो शादियां की, लेकिन बिना बच्चा जने उनकी दोनों पत्नियां स्वर्ग सिधार गई। ठीक है बच्चों, तो जब आप कहानी को सुनेंगे तब आप इन प्रश्नों के उत्तर बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। तो बच्चों, सबसे पहले मैं कई बार कह रही हूँ कि आप सबसे पहले इस कहानी के वीडियो को देखिए, उसे सुनिए, उसे समझिए, उसके बाद ही सभी प्रश्नों के उत्तर कीजिए। नौवां प्रश्न हमारा है, हरिहर काका के भाइयों द्वारा अपनी पत्नियों को क्या सीख दी गई, उनके व्यवहार में क्या बदलाव आता गया। तो बच्चों, हरिहर काका के भाइयों ने कहा था कि तुम सभी हरिहर काका का पूरा ख्याल रखोगी, उन्हें समय पर खाना पीना दोगी। लेकिन वक्त के साथ क्या हुआ, वो उनकी पत्नियां जो हैं वह हरिहर काका पे कम ध्यान देती थी और अपने बाल बच्चे अपने परिवार पर ज़्यादा ध्यान देती थी। तो चलिए इसका उत्तर देखें। हरिहर काका के तीनों भाइयों ने अपनी पत्नियों को यह सीख दी कि हरिहर काका की अच्छी तरह सेवा करें, समय पर उन्हें नाश्ता खाना दे, किसी बात की तकलीफ ना होने दे। कुछ दिनों तक वे हरिहर काका की खोज खबर लेती रहीं, फिर उन्हें कौन पूछने वाला। ठहर चौका लगाकर पंखा झेलते हुए अपने मर्दों को अच्छे अच्छे व्यंजन खिलाती। हरिहर काका के आगे तो बची खुची चीज़ें आती, कभी-कभी तो हरिहर काका को सूखा रूखा खाकर ही संतोष करना पड़ता। दसवां प्रश्न हमारा है, अपने भाइयों के परिवार के प्रति हरिहर काका के मोह भंग की शुरुआत कैसे हुई।
इसका उत्तर लिखेंगे, कभी harihar kaka की तबीयत खराब हो जाती तो वह मुसीबत में पड़ जाते। इतने बड़े परिवार के रहते हुए भी कोई उन्हें पानी देने वाला तक नहीं था। बच्चे या पढ़े लिखे रहे होते या धामा चौकड़ी मचाते। भाई खेतों पर गए रहते और औरतें हाल पूछने भी नहीं आती। दलान के कमरे में अकेले पड़े harihar kaka को स्वयं उठ करके अपनी ज़रूरतों की पूर्ति करनी पड़ती। ऐसे वक्त अपनी पत्नियों को याद करके harihar kaka की आंखें भर आती। भाइयों के परिवार के प्रति मोहभंग की शुरुआत इन्हीं क्षणों से हुई थी। ग्यारहवां प्रश्न देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि स्वादिष्ट पकवान की आस लगाए बैठे harihar kaka के सामने जब रूखा सूखा खाना परोसा गया तो उनकी क्या प्रतिक्रिया थी। तो बच्चों, वो बहुत ही गुस्से में आ गए थे और उन्होंने खाने की थाली आंगन में फेंक दी थी। इसका उत्तर लिखेंगे, भतीजे के मित्र के आने पर घर में स्वादिष्ट पकवान बनाए गए। harihar kaka को स्वादिष्ट पकवान मिलने की आस थी, पर जब उनके सामने रूखा सूखा भोजन आया तो उन्होंने ऐसी प्रक्रिया दिखाई। पॉइंट वाइज लिख दीजिए इसे। पहला है, थाली उठाकर बीच आंगन में फेंक दिया जिससे सारा चावल बिखर गया। दूसरा, गरजते हुए घर की औरतों को देख लेने की धमकी देने लगे। ठीक है बच्चों। बारहवां प्रश्न देखिए बच्चों, harihar kaka ने अपना गुस्सा घर की औरतों पर किस तरह उतारा? उनकी इस प्रतिक्रिया को आप कितना उचित समझते हैं? तो इसका उत्तर आप इस प्रकार लिखेंगे, harihar kaka ने अपना गुस्सा घर की औरतों पर उतारते हुए कहा कि समझ रही हो कि मुफ्त में खिलाती हो, तो अपने मन से यह बात निकाल देना। ऐसा harihar kaka ने क्यों कहा बच्चों? क्योंकि harihar kaka के नाम पर भी पंद्रह बीघा खेत था, जिसके मालिक उनके भाई ही थे, क्योंकि उनका तो कोई संतान नहीं था। आगे कहते हैं, मेरे हिस्से के खेत की पैदावार इसी घर में आती है, उसमें तो मैं दो चार नौकर रख लूँ, आराम से खाऊं, तब भी कभी कमी नहीं होगी। मैं अनाथ और बेसहारा नहीं हूँ, मेरे धन पर तो तुम सब मौज कर रही हो, लेकिन अब मैं तुम सबको बताऊंगा। उनकी इस प्रतिक्रिया को उचित नहीं कहा जा सकता, क्योंकि इससे बात बनने के बजाय बिगड़ने की संभावना अधिक थी। तेरहवां प्रश्न देखिए, परिवार वालों ने harihar kaka के असंतुष्ट होने की बात महंत को कैसे पता चली? यह सुनकर महंत ने क्या किया? तो बच्चों, यह बात कैसे पता चली थी? जब harihar kaka काफ़ी गुस्से में घर की औरतों को खरी खोटी सुना रहे थे, तब वहीं मंदिर का एक पुजारी भी बैठा हुआ था। उसने ये सारी बात महंत को बताया। उत्तर में यही लिखेंगे, harihar kaka जिस वक्त घर की औरतों को खरी खोटी सुना रहे थे, उसी वक्त ठाकुरबाड़ी के पुजारी जी उनके दालान पर विराजमान थे।
वार्षिक हुमाद के लिए वह घी और शकील लेने आए थे। उन्होंने लौटकर महंत जी को विस्तार के साथ सारी बात बताई। उनके कान खड़े हो गए। यह सुनकर के हाथ आए अवसर का लाभ उठाने के लिए महंत जी टीका तिलक लगाया और कंधे पर राम नामी लिखी चादर डाल ठाकुरबाड़ी से चल पड़े। कहाँ चल पड़े बच्चों? तो harihar kaka के पास। चौदहवा प्रश्न हमारा है, harihar kaka का दिल जीतने के लिए ठाकुरबाड़ी के महंत जी ने क्या क्या उपाय किया? तो बच्चों, महंत के बारे में तो हम लोगों ने पढ़ा है। महंत क्या था? बहुत ही लालची प्रवृत्ति का इंसान था। वह चाहता था कि harihar kaka उसकी बातों में आकर के अपनी सारी संपत्ति ठाकुरबाड़ी के नाम कर दे और इसीलिए वह harihar kaka को अपने ठाकुरबाड़ी ले आया था। कब? जब वह बहुत ही गुस्से में थे और उसने बहुत ही स्वादिष्ट भोजन उन्हें कराया। अब देखिए इसका उत्तर लिखेंगे, harihar kaka का दिल जीतने के लिए महंत जी ने स्वादिष्ट भोजन खिलाने और धर्म चर्चा करने जैसे उपाय अपनाए। उन्होंने रात में harihar kaka को भोग लगाने के लिए मिष्टान्न, व्यंजन आदि दिए। वैसे उन्होंने कभी नहीं खाए थे। घी टपकते मालपुए, रस बुनिया, लड्डू, छेने की तरकारी, दही, खीर इत्यादि ये सभी भोग लगाए गए थे harihar kaka को। उन्हें पुजारी जी ने स्वयं अपने हाथों से खाना परोसा था। पास में बैठे महंत जी धर्म चर्चा से मन को शांति पहुंचा रहे थे। तो बच्चों, ये सब क्यों था? ये सब harihar kaka की संपत्ति को हथियाने के लिए था। पंद्रहवा प्रश्न हमारा है, harihar kaka द्वारा ठाकुरबाड़ी में रात बिताने पर उनके भाइयों पर क्या बीती? तो भाई भी वैसे ही थे, लालची और स्वार्थी थे। उन्हें यह डर था कि harihar kaka कहीं अपनी संपत्ति ठाकुरबाड़ी के नाम न कर दें, इसीलिए वह सभी रात भर आपस में बातचीत करते रहे। इसका उत्तर लिखेंगे, harihar kaka को लाने के लिए उनके भाई ठाकुरबाड़ी पहुंचे, पर काका का मन अशांत होने की बात कहकर महंत जी ने उन्हें वापस न जाने दिया। इससे काका के तीनों भाई रात भर सो नहीं सके। भावी आशंका उनके मन में मत्ती रही। पंद्रह बीघे खेत, इस गांव की उपजाऊ जमीन, दो लाख से अधिक की संपत्ति अगर हाथ से निकल गई तो फिर वह कहीं के न रहेंगे। तो इसी बात की चिंता थी उन्हें, harihar kaka की चिंता नहीं थी, बल्कि harihar kaka के हिस्से की जमीन की चिंता थी कि कहीं वह ठाकुरबाड़ी के नाम न कर दें। तो बच्चों, ये था लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्नों को आप नोटबुक में अवश्य लिखें। साथ ही इस कहानी का वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो बच्चों, वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही वीडियो को शेयर करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के वीडियोस आपको मिलते रहें। मिलते हैं आपसे अगले अध्याय के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।